सास्रीकाल, वेलकम टू ब्लीवड ट्रेवो अच अपा जो गाल करन वाले हैं, टूरिस्ट ते विस्टर दोवे वीजा दी गाल करन वाले हैं काफी जन्हें ने ते तो confusion हों दी है कि विस्टर ते टूरिस्ट विच डिफरेंस की है बहुत लोग एडिफरेंस नहीं समझ पान दे क्योंकि maximum लोग एक हैं दे किसी विस्टर वीजा आप लाई करना है विस्टर ते टूरिस्ट इना भी थोड़ा ज़ा डिफरेंस हाएगा है actual देवेच किसे भी immigration दी site दे जाओगे maximum तो अनो उते विस्टर ही लिख्या मिलेगा tourist कट लिख्या पाएगा क्योंकि tourist एक sub category होंदी है main जो category रहेंदी हो विस्टर ही रहेंदी है तो Australia देवेच जेड़ी main category है वो 600 sub class है ते विस्टर category है लेकिन देवेच जेड़ा purpose हाँदा है वो purpose tourism है या family visit है एची तो अनो समझना पाएगा कि उते इनाची difference की है category तो आड़ी visitor ही रहन वाली है बट purpose जेड़ा हो tourism है या family visit रहन वाला है तो उसी किसे नो visit करन जा रहे हो visit करन दा भी purpose different हो सकता है visit करन ली तो आड़ी business meeting भी हो सकती है तो उसी tourism ली भी जा सकते हो तो उसी spots खेड़न भी जा सकते हो तो यानि वो different different categories ने तो उसी अपने friends नो मिलन जा रहे हो तो उसी किसे relatives नो मिलन जा रहे तो उसी अपने family member नो visit करन जा रहे तो other different categories हों दी है ने तो इची जा matter कर दी है visa apply कर लगे है एक सही category choose करना सब तो पहला कम होंदा है तो जे तो उसी category गल्थ choose किती हुए है visa officer तो आड़ी file नो सही तरिकेन assessment नहीं कर पाएगा उस case जो visa refuse होंदे chance जड़े है वो बहुत ज़्यादा हो जानदे है तो उसी किसे भी country जो visa apply करो category सही choose करना एक important role होंदा है अब बगल कर दे है कि आज़ी date दे scenario दे according कि Australia दे scenario कह की रहा है जे आज़ी date चे Australia तुसी tourism category चूज कर रहे हो तो उस case देवेच तो आड़ी document जड़े ने तो आड़ी income जड़ी हैगी है तो आड़ी funds जड़े हैगे ने तो आड़ी इस तुलावा family ties जड़े हैगे ने इस सारे प्रोथ तरीके नल दिखे जा रहे हैं ने ये सारी चीज़ां बहुत वदिया हों दियाने मैं repeat कर लगा तो आड़ी income तो आड़ी funds तो आड़ी family ties तो आड़ी purpose of travel जे चारे चीज़ां साही तरीके नलो थे नहीं fit बैट रहे हैं तो इस साही तरीके ना represent नहीं कर पाए जना चारा चीज़ानों तो उसी नहीं है जना चीज़ानों explain कर पाए तो आस्टेलिया देविच टूरिस्ट केटगरी देविच वीज़ा लेना मुश्कल हो रहे है बट छे तो आड़े कुल sponsor है गी है तेन तो आड़े वीज़ा दे चांस हाई हो जान दे अस्टेलिया देविच और जदो sponsor दी गाला हुंदी है तो देविच भी काफी जने नहीं confusion हुंदी है कि sponsor कार कूण सागदा है कि sponsor सिर्फ family member कार सागदा है blood relation देविच ही कार सागदा है कि बारदा person भी कार सागदा है कि नहीं कार सागदा और blood relation देविच भी एक confusion हुंदी है कि blood relation देविच तुसी किन्नू किन्नू मननोंगे ते किन्नू नहीं मना हुए blood relation घयो भी नहीं है कि तोड़ा real brother या sister जोए गई सिर्फ हुई तोड़ क्जाँ देख लावा हुई तोड़ क्जाँ देख blood relation इस तरे किनल तोड़े रिस्तदार प्लस तोड़े parent से जड़े रिस्तिदार, इस सब blood relation छाँ देख यानि कि ज przestधे मदर ने मदर दे बलड रिलेशन दी गल करिये थे तोड़े नाना नानी हो गए तोड़े ममा हो गए तोड़े मासी हो गई एज डेया तोड़े बलड रिलेशन चाउनगे तोड़े पेरेंट्स तोड़े फादर्स वल्लों ने देन तो आड़े दादा दादी, चाचा या ताया है गए, पुवा हो गई, यह तो आड़े blood relation चाऊनगे फिर उस तो बाद इनना ही रिस्तेदारां देवेचे जिवना दे बच्चे आगे ने उभी तो आड़े blood relation चीही मनने जानगे और blood relation देवेचे चीह देखो कि किनने नंबर जड़े ने वाद जान देया यानि तो आड़े पुवा दा मुंडा, तो आड़े मासी दा मुंडा या पुवा दी कुडी या मासी दी कुडी इस सब blood relation देवेचे आगे तो आड़े अस्ट्रेलिया दा वीजा लेना है तो थोड़ा जाए अपने माइड देवेचे चीह दू कुमाओ कि इस तरीके ना तो आड़ा कोई blood relation देवेचे अस्ट्रेलिया चाह गया है जड़ा उथे पी आर होवे या सिटिजन होवे उने थे स्टूडेंट निदी गाल नहीं कर लग गया सी पी आर होवे या फिर सिटिजन होवे जे इस blood relation देवेच कोई person है गया है वो थे पी आर है या फिर सिटिजन है गया है देन तुसी उनना दी sponsor लेके वीजा अपलाई कर दो तो आड़े वीजा दे चांस देड़े आम लिखके प्रॉपर तरीके ना बन जाना जाना जो दोसी application कर दे हो एक family tree बना के वीजा ओफसर दे सामने पेश कर दे यानि या ओनलाइन अप्लोड होंदा है चीदे वच चीज जो आनू explain किता जाना है कि कि में रिस्ता बन रहा है यह नहीं कि तुसी document submit करते थे वीजा आप पी देख लो साथ relation की बन रहा है वीजा ओफसर को लेना टाइम नहीं है तो आनू proper explanation होते देनी पहनी है प्रॉपर तरीके ना वीजा ओफसर नो दसना पहना है कि तुआडा relation किस तरीके ना बन रहा है किस तरीके ना तो आडा आपस देविज जो relation है वो blood relation है जे जो तो आनू sponsor करन जा रहा है वो देवस्ते भी आगी है जोदो तुसी application लानी है तो आड़ी sponsor दे document आणे ने या वो miss use भी हो सकते ने जोदो तो ही sponsor एकनू page दे हो मैं Australia वाले हली कहना लगा कि जोदो तुसी sponsor page नहीं है किसे एक वस्ते उस तो बाद हो जिदे call चली जानी है पता नहीं उनने किननी जगा दे तो आड़ी sponsor जड़ी है यूज कर सकते है अगले अगलों 10-10-15-15 लकवी ले सकते है तो आड़े तो एदा effect हो सकते है ते मेरा मनना है कि इस काम चे जादा बैटर है कि खोद application किती जाए या फिर एवे दा consultant चूज किती है जिते तो आड़ी डॉकमेंट दी प्रेविसी भी होवे तो आड़े डॉकमेंट मिस्यूज ना हो सकते है उदा सब तो बैस्ट एक तरीका हो रहा है जो मैं दसम जा रहे है वो किया है application कितों भी कर लो चिते sponsor दे डॉकमेंट होने ने sponsor दे डॉकमेंट दी लिस्ट ले लो user id पासवर्ड ले ल क्रास्ते जाके हो वो सम्मिट खुद कर लो उस अब तो बैस्त तरीक है क्योंकि तुसी जो तो सम्मिट करेंदे उस तो बाद उन्हों डाउनलोड करना easy नहीं है क्योंकि जे तुसी खुद कर देंदे हो तो ज्यादा बैटर है कि तो अड़े डॉकमेंट किसे एक लो पहु करा रहा है इस करकर पावे तुसी ऐन लीए कि होने 1-2 बी त्यान रिंपने र्कंट भाले ही जीड़े स्पोंसर करें जे पादे स्पोंसर लाएरे ने यह वी त्यान रिंपन रिंपन तो अड़ेद्य विश्वास करके अपने डॉकुमेंट दे रहे है बढ तुसी वही डॉकुमेंट ऐवे रहे है जिन चाके मिस्ज्स हो रहा है ओ लो लोग ओ ही डॉकुमेंट बार बार यूज करी जा रहे है ते मतलब तो अधा भी नुकसान करता चेड़े बंदेनी तो अटाधे विश्वास करके तो आनुस स्पोंसर दिती वो धा बिंगि निखसान करता आवे दी चीज हुंदी है तो इन्हां चीज़ा हो बचके रहें दी लोड है इन्हां गंला दा तैयान दें दी बड़ी लोड होंदी है ते अस्टेलिया दे विच जे तुसी इस तरिके ना ब्लड रिलेशन शो कर दें दे हो इस तो बाद नेस जड़ी चीज़ा होंदी है उनदी है फ्रेंट्स जी तो अटा खास फ्रेंट है गाए वो भी स्पोंसर कर सकता है बट वी पी आर यहां सिटिजन हो वे फ्रेंट्शिप जड़ी है वो तो अनू प्रूफ कर ली सब तो बेस तरिका होंदा जी तुसी क्लास में ट्रहे हो ते सेम क्लास दे विचे हो जो दो तुसी अपनी चूवी तैन्थ प्लस टू या एकस वाई जड़ी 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 वी क्लास पास किती है उदा सर्टिफिक ना लादो की तुसी सेम एर दे विचे पास किती है तुसी जूनियर गे हो या सीनियर हो दे रहे हो ओ भी फ्रेंट्शिप दा एक प्रूफ हो सकता है कि तुसी को कॉलेज दे विच पड़े हो एक ही टाइम पीरिट दे विच पड़े हो तो देन ओ जड़ी जड़ी शो कर द जड़े जड़े वीजा निकल जाने एवे नहीं गी तुसी किससे दी डॉक्रमेंट चुक के कहा दिता कि यह मेरा बलड रिलेशन दे विचा मेरा फ्रेंड है तो तो यह एसी एपलाई कर रहे हैं तो वीजा ओफसर वीजा दे देगा वीजा ओफसर भी बहुत से हडा हुंदा जड़े जड़े नहीं होन जो इंडिया जो जारे ने फंड्स होना दे काउट ची होन जड़े अस्ट्रेलिया तो स्पोंसर कार रहे हैं वो सिर्फ इनना ही रिस्पोंसिबिल्टीज लेंड की एक थे आके जो भी एक्सपेंस होन वाले है यानि फूड थे ट्रांसपोर्ट थे एक अक्कमोंडेशन असी पे करांगे बट जड़े फ्लाइट है या अधर एक्सपेंस रहेंगे वो वीजिट क लग दे हैं उमीद कर दे इनफर्मिशन तो अड़ी हल्प करेगी वीजा लेंड देवेच ते मिलने हैं फिर एक होर वीडियो देवेच सत शरीयकाल